आज हम लोग वेक्टर्स का Quick Revision करने वाले हैं। वेक्टर्स एक ऐसा पार्ट है जो आपको फिजिक्स में भी मिलेगा और मैथ्स में भी है। मैथ्स में अगर आपने वेक्टर्स अच्छे न, अच्छे से नहीं पढ़ा है तो आपको थ्री डी ज्योमेट्री अच्छे से नहीं आएगी और आपके मार्क्स चले जाएंगे, ठीक है। तो वेक्टर्स को अच्छे से कवर कर लीजिए। वेक्टर्स का सिलेबस क्या है ये मैंने मेंशन कर दीजिए, आप देख लीजिए। इन शॉर्ट मैंने लिख दिया है, अगर आपको इन डिटेल में पूरा देखना है तो आप अपना सिलेबस जाके देख सकते हो। इन शॉर्ट मैंने सारा कवर कर दिया है यहाँ पे। वेक्टर में वेक्टर और स्केलर, स्केलर आपके सिलेबस में है नहीं, स्केलर में सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है। वेक्टर ऐसी क्वांटिटी होती है जिसमें मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन होता है। वेक्टर ऐसी क्वांटिटी है जिसमें मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन दोनों होते हैं। अब वेक्टर दो फॉर्म से देखने को मिलता है। एक वेक्टर पूरा पूरा दिया होगा, उसको लिखते इस तरीके से, कोई भी वेक्टर हो सकता है, ए बी सी, उस पर एरो बनाते हैं, एक्स वाई जेड ये कंपोनेंट्स हैं उसके, किसकी डायरेक्शन में, तो ये I cap J cap K cap दे रखा है। ये क्या कैप क्या होता है अभी भी हम बताएंगे, बस इतना ध्यान रखिए एक्स की डायरेक्शन में, वाई की डायरेक्शन में और जेड की डायरेक्शन में दे रखा है। आई जिसके साथ लगेगा, आई वाई के साथ लगा होता तो वो एक्स की डायरेक्शन में होता। बात समझ में आ रही है? ये क्या है, ये इसका मैग्नीट्यूड या इसकी लेंथ कहलाती है, कितनी लेंथ का ये वेक्टर है। निकलता क्या है, सिंपल एक्स के कंपोनेंट का स्क्वायर, वाई और जेड के कंपोनेंट के स्क्वायर को ऐड कर देते हैं। इस फॉर्म में वेक्टर देखने को मिलता है, बहुत सिंपल है, पूरा वेक्टर दिया होगा, ठीक है, उसकी लेंथ निकालना भी बहुत आसान होती है। पॉइंट के फॉर्म में दिए होते हैं तो उनको बोलते हैं पोजीशन वेक्टर। पोजीशन वेक्टर निकाले कैसे जाते हैं, ओरिजिन के रिस्पेक्ट में उस पॉइंट से, यानी ओरिजिन को उस पॉइंट से ज्वाइन करा देते हैं, तो जो वेक्टर मिलता है हमको वो बोलता है उस पॉइंट का पोजीशन वेक्टर। कहने का मतलब है कि अगर कोई पॉइंट ये ए था तो इसकी ओरिजिन से डिस्टेंस, और मान लिया इसी डायरेक्शन में कोई पॉइंट बी है तो इसकी ओरिजिन से डिस्टेंस, तो ये ओ ए हो जाएगा इतना वेक्टर, ठीक है, और यहां से ये पूरा ओ बी हो जाएगा। तो पॉइंट आपके दिए होंगे, मान लिया ये पॉइंट आपके A one A two A three, ये B one B two B three थी, तो ए बी वेक्टर कैसे निकलेगा, final minus initial, position vector of B minus position vector of A. A B vector है, बी ए निकालना होता तो ए की पोजीशन वेक्टर से हम बी का पोजीशन वेक्टर घटा देते हैं। फाइनल जो है ए बी में फाइनल माइनस इनिशियल करते हैं, ठीक है। तो सिंपल है यार, फाइनल बी, फाइनल बी था, बी के कंपोनेंट्स में से ए के कंपोनेंट्स हमने घटा दिए। अब इसकी लेंथ निकालनी होगी तो एक्स के कंपोनेंट का स्क्वायर, वाई के कंपोनेंट का स्क्वायर, जेड के कंपोनेंट का स्क्वायर, ये, ये फंडा होता है यार। तो वेक्टर के दो फॉर्म देखने को मिलेंगे आपको, एक ये फॉर्म में होगा, एग्जैक्ट वेक्टर दिया होगा और पोजीशन वेक्टर दिया होगा, पॉइंट दिया होगा। तो यहाँ पे जो ए था ये पॉइंट था A one A two A three, ये पॉइंट था B one B two B three. बात समझ में आ रही है? टाइप्स ऑफ वेक्टर्स क्या होते हैं? इक्वल वेक्टर, ऐसे दो वेक्टर जिनकी लेंथ इक्वल है, मतलब उनके कंपोनेंट्स भी इक्वल होंगे, तो इक्वल वेक्टर बहुत इजी होता है। यूनिट वेक्टर सबसे अच्छा पार्ट है, वो बाद में देखेंगे, अभी पहले देख लेते हैं जीरो वेक्टर क्या होता है। ऐसा वेक्टर जिसकी लेंथ जीरो हो, यानी वो जिस पॉइंट से स्टार्ट हुआ उसी पे खत्म हो गया, यानी ए से स्टार्ट हुआ था और ए पे ही खत्म हो गया, बी से स्टार्ट हुआ था और बी पे ही खत्म हो गया, तो ये आपके पॉइंट वेक्टर कहलाते हैं या जीरो वेक्टर कहलाते हैं, जिनका मैग्नीट्यूड जीरो होता है।
पैरेलल और कोलिनियर वेक्टर्स क्या होते हैं? कोलिनियर प्रूफ करने के लिए भी हमको पैरेलल ही प्रूफ करना होता है। कहने का मतलब है अगर दो वेक्टर ए, वेक्टर की बात कर रहे हैं, तो अगर दो वेक्टर ए और बी आपस में पैरेलल हैं या कोलिनियर प्रूफ करना होता है तब भी हम ये दिखाते हैं कि वेक्टर बराबर है लेमडा टाइम्स बी के। बात समझ में आ रही? अब लेमडा का साइन डिसाइड करता है कि अगर लेमडा पॉजिटिव है तो सेम डायरेक्शन में है, लेमडा निगेटिव है तो अपोजिट डायरेक्शन में। बात समझ में आ रही है? लेंथ जरूरी नहीं है बराबर हो, लेंथ छोटी बड़ी होती है, लेमडा इसी का तो है, लेंथ का डिफरेंस ही तो दिखा रहा है। अगर वन हो जाएगा तो लेंथ भी इक्वल है, डायरेक्शन भी इक्वल है, या डायरेक्शन अपोजिट हो सकती है। तो लेमडा एक्चुअल में लेंथ का डिफरेंस दिखाता है कि कोई वेक्टर छोटा हो सकता है, कोई लेंथ, कोई वेक्टर बड़ा हो सकता है। सेम डायरेक्शन में तो लेमडा पॉजिटिव आएगा, अपोजिट डायरेक्शन में तो लेमडा निगेटिव आएगा। कोलिनियर प्रूफ करना है, कोलिनियर का मतलब होता है कि इस डायरेक्शन में और आगे भी एक दूसरा वेक्टर है एक ही डायरेक्शन में, या हो सकता है इस डायरेक्शन में दूसरा इसी लाइन में इस डायरेक्शन में, तो ऐसा हो सकता है। तो कोलिनियर प्रूफ करने का भी फंडा यही होता है, पैरेलल प्रूफ कर दो तो कोलिनियर प्रूफ हो जाता है। तो आपका ये भी क्लियर हो गया, ठीक है। यूनिट वेक्टर किस लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसको हम डायरेक्शन वेक्टर बोलते हैं। ये कई जगह यूज होगा और अच्छी बात है कि आपका प्रोजेक्शन निकालने के लिए भी हम डायरेक्शन वेक्टर का यूज करते हैं। देखिए होता क्या है, किसी भी वेक्टर को अगर आप उसकी लेंथ से डिवाइड कर दो तो उसकी लेंथ वन बचेगी ना। सिंपल हमने कोई वेक्टर ले लिया एन, ठीक है, अगर आप उस वेक्टर को उसकी लेंथ से डिवाइड कर दोगे तो उसकी लेंथ वन होगी। मान लिया सात थी, उसको सात से डिवाइड कर दिया तो भैया वन ही तो लेंथ बची। तो उसको हम कैप से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये जो दे रखे थे I cap, J cap, K cap, अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो एक्स की डायरेक्शन में, वाई की डायरेक्शन में, जेड की डायरेक्शन में, कहने का मतलब एक्स तो इनफाइनाइट तक जाती है, तो डायरेक्शन कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? तो हमने बताया कि यूनिट लेंथ ले लेते हैं, यानी उसमें मैग्नीट्यूड तो सिंपल वन है यार, जिसकी डायरेक्शन जिस क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करा देंगे तो उसकी डायरेक्शन में उतनी लेंथ का हमको वेक्टर मिल जाता है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि अगर हम इसकी बात करें तो हमने आई कैप से मल्टीप्लाई करा दिया, मतलब कि एक्स की डायरेक्शन में इतनी लेंथ, वाई की डायरेक्शन में इतनी लेंथ और जेड की डायरेक्शन में इतनी लेंथ हमको एक वेक्टर चाहिए। बात समझ में आ रही है? तो जब भी यूनिट वेक्टर होता है बहुत इंपॉर्टेंट होता है, उसको डायरेक्शन वेक्टर भी बोलते हैं। ये वर्ड याद रखिएगा। डायरेक्शन वेक्टर जहां आ गया मतलब है कि उस वेक्टर का हमको क्या चाहिए, डायरेक्शन वेक्टर चाहिए। Direction vector simple unit vector होता है। बात समझ में आ गई? अब इससे क्वेश्चन देखिए बनता है, ऐसा डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाएगा कि एक वेक्टर आपको निकालना है जिसकी लेंथ कितनी है, मान लिया फाइव यूनिट आपको लेंथ दे दी गई, कहेगा एक वेक्टर है जिसकी लेंथ फाइव यूनिट है, अब इस वेक्टर का आपको निकालना इन डायरेक्शन ऑफ, कहेगा in direction of Two i minus j plus two k. कहेगा कि एक वेक्टर जिसकी लेंथ पाँच यूनिट है वो वेक्टर इसकी डायरेक्शन में निकाल के बताइए। तो सिंपल है, हमको क्या चाहिए था, एक वेक्टर चाहिए था जिसकी लेंथ तो दे रखी थी लेकिन डायरेक्शन नहीं दी थी। डायरेक्शन बता रहा है इसकी डायरेक्शन है, तो इसकी डायरेक्शन लेनी पड़ेगी। तो करना क्या पड़ेगा, पाँच यूनिट का वेक्टर इसकी डायरेक्शन में, तो two i minus j plus two k इसकी इसका यूनिट वेक्टर, वेक्टर को उसकी लेंथ से डिवाइड कर तो लेंथ कैसे निकलेगी, टू का स्क्वायर फोर, वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर, थ्री आ गए। तो हमें वेक्टर मिल गया फाइव बाई थ्री और two i minus j plus two k. एक ऐसा वेक्टर जिसकी लेंथ फाइव है और इसकी डायरेक्शन में था। अब आप इसकी लेंथ निकालोगे तो इसकी लेंथ तो फाइव ही आएगी क्योंकि हमने वन से मल्टीप्लाई कराया है। बात समझ में आ रही है? तो क्वेश्चन बहुत अच्छे अच्छे बनते हैं, ये फंडा बस याद रखिएगा कि यूनिट वेक्टर को ही हम डायरेक्शन वेक्टर बोलते हैं। तो डायरेक्शन वेक्टर निकलता कैसे, बस वेक्टर को उसकी लेंथ से डिवाइड कर दोगे, उसको कैप से रिप्रेजेंट करते हैं, बस इतना डिफरेंस होता है। बात समझ में आ रही है? तो ये आपका बेसिक वेक्टर का इतना पार्ट था जो मैंने कवर किया है। अगर आप नोट करना चाहो तो नोट कर लो। एडिशन ऑफ वेक्टर बहुत आसान होता है यार। दो वेक्टर को अगर आपको ऐड करना है तो सिंपल एक्स कंपोनेंट, जैसे ये दो, मान लिया अगर ये दो वेक्टर होते, जैसे a one i a two j a three k है, इसको b one b two b three से ऐड करना है तो बस कंपोनेंट ऐड हो जाते हैं, ए, ए, ये वाले ऐड हो, ऐड हो जाएँगे, ये इससे ऐड हो जाएगा, ये इससे ऐड हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? स्केलर मल्टीप्लिकेशन क्या होता है, यानी कि इस वेक्टर में अगर आपको पाँच यूनिट से मल्टीप्लाई कराना है तो हर एक क्वांटिटी में मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब कह रहा है कि इसके डायरेक्शन कोसाइंस और डायरेक्शन रेशियोज बताओ, तो डायरेक्शन रेशियोज बहुत आसान होते हैं। डायरेक्शन रेशियो सिंपली ये एक्स वाई जेड कंपोनेंट हो जाते हैं, टू वन टू, हमने कह दिया वन रूट थ्री और के मान लिया माइनस वन एक वेक्टर था, तो ये जो दे रखे हैं यही इसके डायरेक्शन रेशियोज है। बात समझ में आ रही है? तो डायरेक्शन रेशियोज बहुत ईजी होता है। डायरेक्शन कोसाइंस कैसे निकलते हैं, करना क्या होता है, डायरेक्शन कोसाइंस कैसे निकलते हैं? डायरेक्शन कोसाइन एक्चुअल में वेक्टर को उसकी लेंथ से डिवाइड कर देते हैं यूनिट में। डायरेक्शन, डायरेक्शन आ रहे हैं ना, डायरेक्शन वेक्टर कैसे निकालते हैं, एक वेक्टर को उसकी लेंथ से डिवाइड कर दो तो डायरेक्शन वेक्टर आते हैं। तो जो इसके कंपोनेंट आएँगे वो उसकी डायरेक्शन कोसाइन हो जाएगा। आप बात समझिए यार, एक वेक्टर के कंपोनेंट सिंपल क्या है, डायरेक्शन रेशियोज है, और डायरेक्शन कोसाइन की बात कर रहा है तो हमें डायरेक्शन वेक्टर निकालना पड़ेगा। और डायरेक्शन वेक्टर कैसे निकलता है, अगर हम इस वेक्टर की बात करें तो इसका डायरेक्शन वेक्टर कैसे निकलेगा, ए का कैप निकाल लो, कैसे आएगा, ए वेक्टर को उसकी लेंथ से डिवाइड कर दो, यानी कहने का है मतलब है two i plus j plus two k, और डिवाइड कर दो इसकी लेंथ से कितनी आ जाएगी, four plus one plus four, तो वैल्यू आ रही है two by three i cap, one by three j cap, two by three k cap. बात समझ में आ रही? तो अब डायरेक्शन कोसाइंस क्या हो गए, वो हो गया two by three, one by three, two by three. बात समझ में आ रही? तो इन जनरल अगर कोई वेक्टर दे रखा है a i plus b j plus c k, मान लिया ये एन वेक्टर है, एन वेक्टर है, ठीक है, तो इसके डायरेक्शन कोसाइंस को रिप्रेजेंट कैसे किया जाते हैं, cos alpha, cos beta, cos gamma. ये एक्स एक्सिस से एंगल ए अपॉन में, इसको सिंपल इसका यूनिट वेक्टर निकाल लो, एन कैप, वो मॉड एन से डिवाइड कर देना, तो ए के नीचे एन कैप आ जाएगा। कॉस बीटा क्या हो जाएगा, बी के नीचे एन कैप आ जाएगा, और कॉस गामा क्या हो जाएगा, सी के नीचे एन कैप आ जाएगा। इसी को हम एल से रिप्रेजेंट करते हैं, इसको एम से रिप्रेजेंट करते हैं, इसको एन से रिप्रेजेंट करते हैं। ये होते हैं किसी भी वेक्टर की डायरेक्शन कोसाइन। सिंपल है यार, कोई भी वेक्टर दिया है तो उसके कंपोनेंट्स डायरेक्शन रेशियोज हैं। डायरेक्शन कोसाइंस की बात करें तो उसका डायरेक्शन वेक्टर निकाल लो, उसके जो कंपोनेंट्स है वो उसके डायरेक्शन कोसाइंस है। बात समझ में आ गई। इससे एक अच्छा फंडा निकलता है कि अगर हम इन तीनों को ऐड करा दें स्क्वायर करके, सोचो अगर हम इसको स्क्वायर करके ऐड करा देते तो वैल्यू कितनी आ जाती, ऊपर हो जाता है A square plus B square plus C square और नीचे मॉड एन का स्क्वायर, और मॉड एन का स्क्वायर भी तो यही है, तो ये कैंसिल हो जाता है, वैल्यू वन आ जाती है। यानी कि L square plus M square plus N square की वैल्यू कितनी आती है, वन। ये भी आपको याद रखना, ये भी एक अच्छा पॉइंट है। यानी cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma की वैल्यू वन होती है। इसी से एक और अच्छा फंडा निकलता है, अगर हम इनको साइन में चेंज कर लें कि cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma, एक मार्क्स का आ सकता है, इसकी वैल्यू वन होती है। इसको लिख सकते हैं one minus sine square alpha, इसको लिख सकते हैं one minus sine square beta, इसको लिख सकते हैं one minus sine square alpha, one minus sine square beta, one minus sine square gamma की वैल्यू वन, साइन वाले उधर भेज दो, वन एक कैंसिल हो जाएगा। यानी ये भी एक फंडा निकलता है, sine square alpha plus sine square beta plus sine square gamma की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू। इस फॉर्मेट में दिया हो, इस फॉर्मेट में दिया हो, एक मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो डायरेक्शन कोसाइन में बस इतना ही है, projection of A along B या इन डायरेक्शन ऑफ बी या ऑन बी दे सकता है। कहने का मतलब है यार कि अगर कोई वेक्टर ए है किसी वेक्टर बी की डायरेक्शन में, अगर आप ऊपर से टॉर्च मारोगे तो इसकी लेंथ इतनी ही बनेगी, इतनी, ठीक है। इसको अगर ऊपर ले आओगे बी वेक्टर को तो कुछ इस टाइप का ट्रायंगल बनेगा। तो सिंपल फंडा है यार, ये फिगर बस समझाने के लिए था, ठीक है, क्योंकि इसकी लेंथ बड़ी है, यहाँ कर यहाँ थोड़ी छोटी हो जाएगी। तो इसका हॉरिजेंटल कंपोनेंट आता है, तो डॉट प्रोडक्ट से थोड़ा कॉस थीटा वगैरह समझना होता है। अभी आप बस इतना समझ लो कि अगर projection of A along B चाहिए तो ए का बी की डायरेक्शन बी कैप करा देते हैं। बस समझ में आ रही है? किसी भी वेक्टर का किसी की डायरेक्शन में प्रोजेक्शन चाहिए होता है तो जिसकी डायरेक्शन में चाहिए उसका डायरेक्शन वेक्टर लेना पड़ता है। और डायरेक्शन वेक्टर क्या होता है, बी कैप कैसे निकलेगा, बी वेक्टर का मॉड बी से डिवाइड।
डायरेक्शन वेक्टर मैंने बता रखा है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत जगह यूज होता है। तो ये हो गया आपका प्रोजेक्शन, बात ध्यान से समझिए, ये हो गई इसकी लेंथ, ये हो गई इसका मैग्नीट्यूड भैया, बात समझ में आ रही है। और अगर हम पूछ लेते प्रोजेक्शन वेक्टर, एक चीज और पूछी जा सकती है भैया, projection vector of A in direction of B, बात समझ में आ रही है। एक होता है प्रोजेक्शन, एक होता है प्रोजेक्शन वेक्टर। प्रोजेक्शन का मतलब समझ में आ गया कि हमने ये लेंथ निकालनी थी, ये सिंपल इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होता है, ए का बी की डायरेक्शन में हमने निकाल दिया। अब अगर हम कह देते कि प्रोजेक्शन वेक्टर चाहिए था, जैसे अभी हमने कराया था एक वेक्टर जिसकी लेंथ पता थी किसकी डायरेक्शन में चाहिए था, उसकी डायरेक्शन से मल्टीप्लाई करा देते थे। अब हमको लेंथ पता है और किसकी डायरेक्शन में चाहिए, बी की डायरेक्शन में, यानी ए डॉट बी, ये एक नंबर मिलेगा, डॉट प्रोडक्ट कभी बताएंगे, सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। डॉट प्रोडक्ट एक नंबर देता है, ये चाहिए। अब ये डॉट नहीं है, ये मल्टीप्लाई करा है, ये एक नंबर है, इसका मल्टीप्लीकेशन है, ये वो नॉर्मल मल्टीप्लीकेशन है, जैसे अभी नहीं करा था स्केलर मल्टीप्लीकेशन। तो ये इस वेक्टर का बी की डायरेक्शन में ये आ जाता है वेक्टर। बात को बहुत अच्छे समझ लीजिए, हमने क्या कहा, प्रोजेक्शन निकाल लिया, सिंपल ए का बी कैप से करा दिया, तो ये प्रोजेक्शन आ गया, उसकी लेंथ आ गई। अब उस वेक्टर निकालना तो डायरेक्शन तो देनी पड़ेगी ना, तो डायरेक्शन भी तो बी की ही है, बी की डायरेक्शन दे देंगे। इसीलिए प्रोजेक्शन वेक्टर का ऐसा फॉर्मूला होता है, या ऐसा लिखा होगा A dot B cap upon mod B. और अगर प्रोजेक्शन वेक्टर आएगा तो फिर से बी का मल्टीप्लाई करा देंगे, तो ए डॉट बी, ये एक स्केलर नंबर है। अब सिंपल मल्टीप्लीकेशन है बी का अपॉन में, ये क्रॉस भी मत समझ लेना, ये सिंपल डॉट क्रॉस, ये वेक्टर वाला नहीं, नॉर्मल मल्टीप्लिकेशन में बोल रहा हूँ, ये नॉर्मल मल्टीप्लिकेशन है। और अपॉन में मॉड बी एक और आ जाएगा, यानी हम मॉड बी का क्या लिख सकते हैं, स्क्वायर। बात समझ में आ रही है। फॉर एग्जाम्पल के लिए अगर हम two I minus J plus K एक वेक्टर है, इसका हमें चाहिए था I plus J plus K की डायरेक्शन में प्रोजेक्शन, इसका इसकी डायरेक्शन में प्रोजेक्शन चाहिए था, तो इसका हम इससे डॉट करा देंगे, इसकी लेंथ से डिवाइड कर देंगे, तो ये प्रोजेक्शन आ गई। देखिए इसका जब मल्टीप्लाई करा दोगे डॉट प्रोडक्ट, अभी हम समझेंगे डॉट प्रोडक्ट आपने पढ़ रखा होगा। डॉट प्रोडक्ट में होता क्या है, आई का आई से मल्टीप्लीकेशन होता है, जे का जे से, के का के से। क्यों होता है सारी चीजें भी हम क्लियर कर देंगे। आई का आई से टू हो जाएगा, जे का जे से माइनस वन हो जाएगा, ये वन हो जाएगा अपॉन में रूट थ्री, तो ये वैल्यू आ रही है टू बाई रूट थ्री। तो ये प्रोजेक्शन आ गया। अब हमें प्रोजेक्शन वेक्टर चाहिए होता तो फिर से इसकी डायरेक्शन ले लेंगे, तो I plus J plus K upon में रूट थ्री। तो जब मल्टीप्लाई करा दोगे तो two by three I cap, two by three J cap, two by three K cap, simple ये वेक्टर मिल गया। अब देख लेते हैं दो वेक्टर्स का आपस में प्रोडक्ट दो टाइप से होता है। एक होता है डॉट प्रोडक्ट, स्केलर प्रोडक्ट, यानी दो वेक्टर्स को मल्टीप्लाई कराते हैं लेकिन रिजल्ट हमको एक नंबर मिलता है, स्केलर क्वांटिटी मिलती है। दो वेक्टर्स को मल्टीप्लाई कराते हैं लेकिन इस तरीके से कराते हैं कि हमको रिजल्ट में एक वेक्टर मिलता है। क्या क्या फंडा होता है इसको, इसीलिए डॉट बोलते हैं क्योंकि डॉट लगा होता है।
रिजल्ट में इसको इसको स्केलर नंबर मिलता है इसलिए इसको स्केलर प्रोडक्ट बोलते हैं। यहाँ पे क्रॉस लगा होता है इसलिए क्रॉस बोलते हैं। रिजल्ट में हमको एक वेक्टर मिलता है इसलिए इसको वेक्टर प्रोडक्ट बोलते हैं। ए डॉट भी एक स्केलर क्वांटिटी होती है, सारी चीजें मैंने बता रखी हैं। Angle between A and B कैसे निकलेगा, इस इन दोनों को डिवाइड कर दो तो कॉस थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ए डॉट बी अपॉन में mod A mod B. Generally angle between two vectors के लिए भी आपको यही वाला फॉर्मूला अप्लाई करना है, ठीक है। अगर दोनों, अब एंगल की बात आ गई तो अगर दो एंगल जीरो हो गया, जीरो का मतलब है या तो वो एक दूसरे के पैरेलल हो जाएंगे, एंटी पैरेलल का भी केस आ सकता है, अभी सिर्फ पैरेलल वाला देख लेते हैं। तो कहने का मतलब अगर एंगल जीरो है तो कॉस जीरो की वैल्यू वन हो जाती है, तो ए डॉट बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, mod A into mod B, mod A into mod B. अगर हम एक ही वेक्टर का ले लेते तो यहाँ पे एक अच्छा फॉर्मूला निकलता है कि किसी भी वेक्टर का उसी से डॉट कराओगे तो वो उसकी लेंथ का स्क्वायर आता है। ये एज अ फॉर्मूला याद रखिए कि किसी भी एक वेक्टर का उसी वेक्टर से डॉट कराओगे तो उसकी लेंथ का स्क्वायर आता है। इसीलिए I dot I, J dot J और के डॉट के की वैल्यू क्या आएगी भैया, वन आएगी। अगर आप एक वेक्टर का उसी से डॉट कराओगे तो उसकी लेंथ का स्क्वायर आता है। अगर परपेंडिकुलर है कॉस नाइन्टी जीरो हो जाता है, यानी ए डॉट बी कितना हो जाएगा भैया, जीरो। बात समझ में आ रहा है? तो अगर परपेंडिकुलर है तो जीरो हो जाता है डॉट प्रोडक्ट। इससे क्वेश्चन बनता है कि दो वेक्टर दे देगा, अगर परपेंडिकुलर है तो डॉट जीरो कराना है, एक कोई अननोन नंबर दे देगा, के रख देगा, तो अगर यहाँ पे कोई के रख देगा, कहेगा अगर ये ऑर्थोगोनल है या परपेंडिकुलर है तो सीधा डॉट करा के के की वैल्यू निकाल लेंगे जीरो रख के, ठीक है। ए डॉट बी जीरो हो गया। यहाँ से हमें पता चला कि अगर परपेंडिकुलर है तो आई और जे आपस में परपेंडिकुलर होते हैं, जे और के आपस में परपेंडिकुलर होते हैं, इसी तरीके से के और आई आपस में परपेंडिकुलर होते हैं, इसका वैल्यू जीरो होता है। बात समझ में आ रही है? अगर दो वेक्टर दिए हैं उनका डॉट निकालना है तो सिंपल आई का आई से, जे का जे से और के का के से मल्टीप्लाई करा देना विद साइन। तो ये चीज यहां से प्रूव हो जाती है। ए डॉट बी अगर दे रखा है तो वो बी, बी डॉट ए के इक्वल होता है। ए से बी जा रहे हैं हम तो ये परपेंडिकुलर, बी से ए आते तो एन नीचे बन जाता। ये सारी चीजें आपने पढ़ रखी होंगी। यहाँ पे एंगल निकालना है तो यहाँ पे बोथ साइड मॉड लेना पड़ता है क्योंकि इसको हटाना पड़ेगा। तो यहाँ पे साइन थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, mod A cross B upon में मॉड ए मॉड बी। इसीलिए जनरली एंगल के लिए हम ये फॉर्मूला प्रेफर करते हैं क्योंकि यहाँ पे क्रॉस निकालना भी एक थोड़ा बड़ा टास्क हो जाता है, इसीलिए ये फॉर्मूला प्रेफर करिएगा एंगल के लिए। ए क्रॉस बी है vector quantity, A cross B equal होता है माइनस बी क्रॉस ए के। अगर थीटा जीरो है तो साइन जीरो हो जाएगा, यानी अगर ए पैरेलल है बी के तो ए क्रॉस बी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इससे हमें पता चला कि आई क्रॉस आई कराओ, जे क्रॉस जे कराओ और के क्रॉस के कराओ तो भैया जीरो आएगा। बात समझ में आ रहा है? यहाँ वन आ रहा था, रीजन आपको पता है, अगर ए पैरेलल है बी के और यहाँ पे क्या था, ए परपेंडिकुलर है बी के।
अगर 90 डिग्री है तो यहाँ वन हो जाएगा, यानी ए क्रॉस बी की value mod A mod B into N cap. और अगर बोथ साइड मॉड ले लोगे तो सिंपल एन कैप हट जाएगा। तो यहाँ से पता चला कि आप आई का जे से क्रॉस कराओगे तो उसके लिए ये पैटर्न फॉलो करते हैं। क्लॉकवाइज अगर हम मूव करते हैं तो आई का क्रॉस कराएँगे जे से, भाई एक्स वाई पे जेड परपेंडिकुलर होता है तो हमको मिलेगा के कैप, के है ये, यानी आई का जे से कराया तो के मिला, जे का के से कराओगे, जे का के से कराओगे तो आई मिल जाएगा, जे का के से, के का आई से करा दोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, जे कैप। उल्टा कर दो अगर, जैसे बताया ना उल्टे में माइनस साइन लग जाता है, तो अगर एंटी क्लॉकवाइज चलोगे तो माइनस लग जाएगा, यानी हम सोचते हैं कि जे का आई से करा देते, जे का आई से करा देते तो आपको माइनस के मिल जाएगा। बात समझ में आ रहा है? उल्टा साइकिल चलोगे तो माइनस लग जाएगा। क्लॉकवाइज मूव करना है आई जे, तो जो नहीं है वो मिल जाएगा प्लस का क्लॉकवाइज, अगर आई जे के, जे के आई, ठीक है, आई जे के याद रखना है। इंटरनल डिवीजन हो सकता है, मान लिया कोई दो पॉइंट दे रखे हैं ए और बी जिनके पोजीशन वेक्टर दे रखे हैं, वो कोई रेशियो एम इस टू एन में कोई पॉइंट डिवाइड करता है तो इसका पोजीशन वेक्टर निकालना है। अगर इंटरनल डिवीजन हो रहा है तो, तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन होता है, ये रेशियो इसके पास मल्टीप्लाई होता है, ये रेशियो इसके पास मल्टीप्लाई होता है, उसी टाइप का फॉर्मूला है, आपने पढ़ रखा होगा। ये होता है इंटरनल का केस। एक्सटर्नल में क्या हो जाता है, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन अभी भी होता है, ठीक है, ये पोजीशन वेक्टर आ जाएगा आर का। ये इंटरनल एक्सटर्नल डिवीजन होता है, बहुत इजी रहता है यार क्वेश्चन। एरिया ऑफ ट्रायंगल दो फॉर्मेट में पूछा जा सकता है। आपको सीधा वेक्टर, ये वर्टिसेस, ये साइड दे रखी होंगी, यानी ये वेक्टर दे रखी, पूरी लेंथ ये ए बी दे रखी होगी, तो ये सिंपल होता है हाफ ए क्रॉस बी। और अगर वर्टिसेस दे रखी ए और बी और सी की वैल्यू दे रखी है तो हम ए बी निकालेंगे पहले। ए बी कैसे निकलता है, फाइनल माइनस इनिशियल करके, तो क्या हो जाएगा half A B vector cross A C vector, ठीक है। इसी वर्टेक्स से दो साइड निकालो, एडजेसेंट साइड निकालो, ठीक है। पैरेललोग्राम का एरिया क्या हो जाता है, ये दो ट्रायंगल डिवाइड कर लोगे तो इसका एरिया आता है, और अगर वर्टिसेस दी होती तो आपको ए बी और ए डी निकालना पड़ता है, तो ये क्या हो जाता है A B cross A D. बात समझ में आ रही है? एक और फॉर्मेट बनता है कि पैरेललोग्राम के आपको डायगोनल्स गिवन हो तो एरिया कैसे निकलता है, होता क्रॉस प्रोडक्ट है। अब क्रॉस प्रोडक्ट कैसे निकलता है, देखिए क्रॉस में मैंने क्रॉस, जैसे डॉट निकालना बहुत ईजी है, आई का आई से जे का जे से करा देते हैं, तो क्रॉस प्रोडक्ट कैसे निकलती है, तो जो वेक्टर मिलेगा आपको वो उनका क्रॉस होता है। बात समझ में आ रही है? डिटरमिनेंट के थ्रू निकालते हैं, पता होगा आपको। तो जो क्रॉस में कराया था ये स्टेप रह गया था, ये लिख ली-, लिख लीजिएगा क्रॉस कैसे निकालते हैं। और एरिया में तो सब में क्रॉस निकल रहा है, तो क्रॉस निकालना आपको आना चाहिए। डिटर्मिनेंट में पहले जो वेक्टर होता है उसके पहले कंपोनेंट, दूसरे जो वेक्टर होता है उसके दूसरे कंपोनेंट, ठीक है। आई होप इतना क्लियर है यार।